हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं प्रकाश का अपवर्तन यानी refraction of light किसे बोलते हैं। ये class 10th के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, प्रकाश का अपवर्तन किसको बोलते हैं यानी refraction of light किसको बोलते हैं। जब प्रकाश की किरणें एक पारदर्शी माध्यम से, पारदर्शी माध्यम मतलब लाइट एक साइड से दूसरे साइड जा सकता है, से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाती है तो उसकी दिशा बदल जाती है, दिशा बदल जाती है। दिशा बदलने की क्रिया को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो एग्जाम्पल से बताइए सर, एग्जाम्पल से ये क्या है, मैं नहीं समझ रहा हूं। तो देखिए, तो अगर आप लाइट वायु से यानी एयर से वाटर में डालिएगा, ठीक है, तो क्या होगा, जो लाइट है आपका, ठीक है, वो क्या होगा, बेंड कर जाएगा यानी मुड़ जाएगा, ठीक है। तो किधर मुड़ेगा वो हम लोग आगे देखने वाले हैं, ठीक है, आपको मैं आगे बताऊंगा कि किधर मुड़ेगा, लेकिन अभी ये समझ लेते हैं वो क्या हो जाता है, मुड़ जाता है यानी दिशा बदल जाता है, जिस पाथ पे उसको जाना चाहिए उस पाथ पे नहीं जाता है। सर मुझे यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है, तो देखिए मैं आपको फिर से समझा देता हूँ एक डायग्राम बना करके। देखिए, जैसे मान के चलिए, यहाँ पे मान के चलिए ये क्या है आपका नीचे, ये आपका पूरा क्या है गाइस, वाटर है, क्या है, वाटर, और ये नॉर्मल है, ये क्या है आपका नॉर्मल यानी अभिलंब, हिंदी में क्या बोलते हैं गाइस इसको, अभिलंब बोलते हैं, ठीक। ये अभिलंब कैसे पता करते हैं, तो देखिए अभिलंब यहाँ यानी यहाँ से यहाँ तक का एंगल जो होगा वो कितना होगा, 90 डिग्री होगा, कितना, 90 डिग्री। तो ये क्या हो गया आपका अभिलंब यानी नॉर्मल हो गया। तो अगर लाइट अगर ऐसे आ रही है, ठीक है, लाइट अगर ऐसे आ रही है तो लाइट कैसे जाना चाहिए, लाइट को ऐसे लाइट को निकल जाना चाहिए था, ठीक, ऐसे निकल जाना चाहिए था, लेकिन ये लाइट ऐसे इस वाले पाथ पे नहीं जाती है, इस वाले पाथ पे नहीं जाती है, वो ऐसे करके यहाँ पे मुड़ जाती है, ठीक, ऐसे करके यहाँ पे क्या होता है, लाइट मुड़ जाती है। तो ये जो लाइट मुड़ जाती है, ठीक है, इस लाइट को जाना चाहिए ऐसे, लेकिन ये चली जाती है ऐसे। इसी प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, अपवर्तन। तो गाइस एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती है लाइट तो ये क्या हो जाती है, मुड़ जाती है, ठीक, मुड़ जाती है। इसको जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन चली जाती है ऐसे, ठीक। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन, ठीक। तो यहाँ पे भी कुछ एंगल बनाती है और यहाँ पे भी कुछ एंगल बनाती है। तो इस दोनों एंगल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे एंगल आई बनाती है और यहाँ पे एंगल आर बनाती है। एंगल आई यानी आपतन कोण, एंगल आर यानी अपवर्तन कोण, इंग्लिश में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। और जो आती हुई किरण है उसको क्या बोलते हैं, आपतित किरण। आती हुई किरण को क्या बोलते हैं गाइस, आपतित किरण। और यहाँ पे जो पानी में जो किरण चली गई उसको क्या बोलते हैं, अपवर्तित किरण। जो फर्स्ट मीडियम में आ रही है लाइट, ठीक है, जिस मीडियम में लाइट आ रहा है उसको क्या बोलते हैं, आपतित किरण। और जो सेकेंड मीडियम यानी दूसरे माध्यम में जो लाइट जा रही है उसको क्या बोलते हैं, अपवर्तित किरण। क्या बोलते हैं, अपवर्तित किरण।
आगे देखिए क्या बोला जा रहा है, जिस माध्यम का प्रकाशीय घनत्व जितना ही अधिक होता है उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही कम होती है। इसका मतलब क्या है, जिस माध्यम का प्रकाशीय घनत्व जितना अधिक होगा उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही कम होगी। जैसे अगर आप एयर में लाइट को डालिएगा तो वो बहुत तेजी से जाएगा, लेकिन अगर पानी में लाइट को डालिएगा तो कम तेजी से जाएगा। वैसे ही अगर आप ग्लास में डालिएगा तो और कम जाएगा, और डायमंड में डालिएगा तो और कम हो जाएगा। तो वही चीज यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रकाशीय घनत्व अगर ज्यादा होगा, अधिक होगा, तो उसमें प्रकाश की चाल भी कम होगी। क्या होगी? प्रकाश की चाल भी कम होगी। ठीक है, तो आई होप गाइस कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि प्रकाश का अपवर्तन किसको बोलते हैं। अगर आपको प्रकाश का अपवर्तन अच्छे से समझ में आ गया है तो वीडियो को करना है लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लीजिए। Thank you so much for watching, bye bye, take care and have fun.